हाय एवरीवन, सो मैं हूं Bhavna Batla from the Wheel Of Fortune 369 से आप सभी की Tarot कार्ड रीडर। आज हम चेकआउट करने वाले हैं कि अभी इसी वक्त आपके पर्सन आपको लेकर क्या कुछ सोच रहे हैं, क्या थॉट्स उनके माइंड में चल रहे हैं, ठीक है। लेकिन उससे पहले अगर आप नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन जरूर प्रेस करना है ताकि आपके पास नोटिफिकेशन आए जब भी मैं कोई न्यू वीडियो पोस्ट करती हूँ। और आप चाहते हो ना मैं आपके लिए और ऐसी वीडियोस बनाऊँ, यस, तो लाइक भी करना है, ठीक है। चलिए तो देखते हैं, ये एक जनरल कलेक्टिव रीडिंग है, जितना पार्ट रेजोनेट करे रखे, बाकी चीज़ों को इग्नोर कर सकते हो, ठीक है। एंड, um, ये किसी स्पेसिफिक पर्सन की नहीं है, आप सभी के लिए है, ठीक है। आप सभी के लिए, कोई भी इस रीडिंग को कभी भी चेकआउट कर सकता है, आप मेल हो फीमेल हो, डेफिनेटली इस रीडिंग को चेकआउट करो। बिलियंस ऑफ द रीडिंग्स में अगर आप सिर्फ इस रीडिंग में पहुंचे हो तो डेफिनेटली ये रीडिंग कोई ना कोई आपको गाइडेंस जरूर देगी, तो पूरी रीडिंग जरूर चेकआउट करें और रिसीव करने के लिए अपनी गाइडेंस को ना कमेंट में ग्रैटिट्यूड यूनिवर्स, ग्रैटिट्यूड डिवाइन जरूर लिखें। इस रीडिंग को ओपन माइंड सेट के साथ देखना है, ओपन माइंड के साथ, ठीक है, एक रिसीविंग मोड के साथ, इस मोड के साथ नहीं कि ऐसा तो कुछ हो ही नहीं सकता है। जितना आप पॉजिटिव रहोगे ना उतना ये रीडिंग आपके लिए पॉजिटिव रहेगी, उतने ये रीडिंग आपके लिए वर्क करेगी, उतना आप अपनी लाइफ में पॉजिटिव रहोगे, क्योंकि आपका एक पॉजिटिव थॉट्स आपकी पूरी लाइफ में बहुत पॉजिटिविटी फिल करता है गाइस, ठीक है। तो बी पॉजिटिव, ओपन माइंड के साथ जस्ट वॉच दिस रीडिंग, ठीक है। चलिए तो मैं कार्ड शफल करती हूँ, अपने पर्सन का नाम लेते रहें, अपने पर्सन के बारे में सोचते रहें। Please divine universe spirit guides बताएं मेरे व्यूअर्स को क्या सोच रहे हैं उनके पर्सन अभी इसी वक्त, moment to moment. Okay, and the second is clinging to the past, harmony, okay, compromise the situation. One more we should pick is creativity. At the bottom we have the burden की energy, ठीक है। चलिए और भी देखते हैं चैनलाइज्ड मैसेज क्या है। प्लीज डिवाइन यूनिवर्स बताएं क्या सोच रहे हैं उनके पर्सन अभी इसी वक्त। They are thinking to let go the situation, they are thinking the true love, maybe you both are soulmates, और move on, and the move on is creating in and off, off on and in out situation, stalking you, one more, the missing you. Oh my god, okay. At the bottom we have our love is real, okay? Okay, I keep it here. You all can see it properly so that.
You know what, आपके पर्सन की अगर मैं अभी राइट नाउ उनकी फीलिंग देखूँ ना, तो कहीं ना कहीं उनको ऐसा लग रहा है जैसे आप मूव ऑन कर रहे हो, राइट right? जैसे उन्हें इस चीज का ना डर है कि कहीं आप मूव ऑन ना कर जाओ, इसीलिए आप ये चीज देख रहे होंगे कि थोड़े थोड़े टाइम में आपसे आकर बात एटलीस्ट वो चाहे फाइट करनी हो, क्योंकि चाहे कुछ भी है आपसे कम्युनिकेशन हो ही जाती है उनकी। जैसे ही आप मूव ऑन करने की कोशिश करते हो वो आकर आपसे बात कर लेते हो। तभी तो आपकी जो रिलेशनशिप है वो on off in and out वाली चल रही है, यानी कभी बात होती है फिर लॉन्ग गैप पड़ जाता है, फिर बात होती है फिर लॉन्ग गैप पड़ जाता है। क्यों? क्योंकि सुकून नहीं है ना उनको, शांति नहीं पड़ रही। आपसे बात करे बिना भी उन्हें चैन नहीं पड़ता है, और आपसे दूर रह कर तो उन्हें बिल्कुल भी चैन नहीं होता है। वो वाली उनकी सिचुएशन है कि पास रहे भी नहीं बन रहा, दूर जाए भी नहीं बन रहा, वो वाली situation. Move on, move on का डर है उनके दिल में, इसलिए हर टाइम आपको स्टॉक करते रहते हैं, लेट गो करने की कोशिश करते हैं काफी चीजों को। आपको वो खुद कोशिश करते होंगे मे बी मूव ऑन करने की, मे बी वो कोशिश करते होंगे कि आपको भुला दें, लेकिन ये कहीं ना कहीं आप लोगों का एक ट्रू लव वाली सिचुएशन है ना, और true love can not be forgetted, isn't it? भुलाया तो नहीं जा सकता ना, क्योंकि दिल की गहराइयों में कहीं ना कहीं इस पर्सन के दिल में प्यार आपने या जगाया है, फीलिंग्स आपने जगाई हैं, इमोशंस आपने जगाए हैं, और ऐसे पर्सन को आपने कहीं ना कहीं ये सिखाया है कि जेन्युइनली प्यार होता क्या है, क्योंकि उनका पास्ट बिल्कुल भी अच्छा नहीं था। Clinging to the past, maybe उनके पास्ट रिलेशनशिप भी अगर रहे हो ना तो वो भी अच्छे नहीं थे, राइट right? और आपने आकर उन्हें बताया है कि लव नाम की चीज भी है, अभी तक एग्जिस्ट करती है। आप, I know आपको अब ये आपको लगने लगा है कि काश मुझे प्यार होता ही नहीं इस पर्सन से, काश मुझे इतना दर्द ही नहीं सहना पड़ा पड़ता है। इस ये जो आपका नो कांटेक्ट है ना, जो ये जुदाई वाला जो टाइम पीरियड आप लोगों का चल रहा है, आपको बहुत हैम्पर कर रहा है, आपको बहुत परेशान दे रही है ये सिचुएशन। लेकिन you know what, ये सिचुएशन जितना आपको परेशानी दे रही है ना, उतना ही आपके पर्सन को भी दे रही है। और ये ट्रू लव वाला सिचुएशन है, यानी आप में भी आप लोग सोलमेट्स हो, और इसी वजह से, सोलमेट की वजह से आप दोनों अलग भी नहीं हो पा रहे हो, और साथ रहने का भी टाइम पीरियड है नहीं तो साथ भी नहीं रह पा रहे हो। बहुत मिस कर रहे हैं आपको, मे बी स्टॉक करते रहते हैं सोशल मीडिया पर, इंस्टा पर, फेसबुक पर, अच्छा, मे बी आपके पर्सन ना आप रीयूनियन रिकंसिलेशन के बारे में तो डेफिनेटली सोच रहे हैं, लेट गो करना, हारमोनी के बारे में, कि एकदम कोऑपरेट करने के बारे में आपसे, जो पहले आपसे ये सिर्फ यही एक्सपेक्ट करते थे कॉम्प्रोमाइज, कि भैया मैं तो ऐसा ही हूँ, कॉम्प्रोमाइज आपको करना पड़ेगा, अगर आपको इस रिलेशनशिप में रहना है, आपको मेरे साथ रिलेशनशिप में रहना है तो कॉम्प्रोमाइज आपको करना पड़ेगा। वो सिचुएशन उनकी थी। बहुत रिजिड होकर रहते थे, बहुत सख्त होकर रहते थे, एकदम प्रैक्टिकल होकर रहते थे जब आपके साथ रिलेशनशिप में थे। और मे बी उन वो ऐसी सिचुएशन में थे जिन्हें कॉम्प्रोमाइज करना तो बिल्कुल आता ही नहीं था। और इस रिलेशनशिप में आपने बहुत कुछ है जो सैक्रिफाइस करा, जो कॉम्प्रोमाइज करा, ठीक है। उनके लिए क्या कुछ आपने नहीं शो करा, उनको केयर, लव, सपोर्ट सब कुछ तो आपने दिया, लेकिन जब चीजें आप लोगों आपके हाथ से, मेनली मैं कहूँगी आपके हाथ से जब चीजें बाहर हो गई ना, अब आपको लगा कि यार ठीक है, it's more than enough, her time मैं कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकती हूँ। सामने वाले पर्सन के दिल में भी वो फीलिंग्स होनी चाहिए, सामने वाले को भी आना चाहिए कैसे उसने मेरे साथ एडजस्ट करना है। लेकिन आपके पर्सन आपकी फीलिंग्स का ध्यान बिल्कुल भी नहीं रखते थे। उस टाइम पर आपके पर्सन को ऐसा लगता था ये जो कुछ भी आप कर रहे हो वो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वो आपकी ड्यूटी है, क्योंकि आप तो उनसे प्यार करते हो। लेकिन अब जब आप लोग अलग हुए हो, सेपरेट हुए हो, तो आपके पर्सन को जाकर ये चीज समझ में आया, नहीं वो वो ड्यूटी नहीं थी, वो सिर्फ वही पर्सन कर सकता है जो मुझसे प्यार करता था, था you know था, मूव ऑन का डर, that's why I used था। तो एक वो वाली सिचुएशन कहीं ना कहीं मुझे दिख रही है। मे बी अगर मैं आपके पर्सन को अभी उनकी फीलिंग्स देखूँ तो वो पास्ट के बारे में, आपके बारे में, आप लोगों के रिलेशनशिप के बारे में बहुत कुछ सोच रहे हैं। उनको ये महसूस हो रहा है कि उनका प्यार जो आपके साथ है वो सच्चा है, ट्रू है। Moment to moment may be आपके जो पर्सन है ना वो स्टेप बाय स्टेप चलना चाह रहे हैं। उनको पता है कि वो आपको गलती उनकी है, उनको ये चीज़ बहुत अच्छे से मालूम है, इसलिए खुद नेगेटिव भी हो रखे हैं। लेकिन अब एटलीस्ट वो इस मोड में है कि वो एफर्ट डालना चाहते हैं, मोमेंट टू मोमेंट चलना चाहते हैं। मे बी हो सकता है कि आप दोनों का रीयूनियन हो जाए, इसलिए वो ट्राई कर रहे हैं कि कोई आपका कॉमन फ्रेंड बीच में आए जो आपसे आकर बात करे, ठीक है, जिसके थ्रू वो ये पता करवा सके कि आप उनके बारे में क्या सोच रहे हो। तो this can also be possible. या फिर यहाँ पर ये सिचुएशन भी हो सकता है कि वो शुरू शुरू में आपसे फ्रेंडशिप कर करना आपको सब कुछ क्लैरिफाई, एक्सप्लेन करना चाहते हैं, ताकि उस एक्सप्लेनेशन के थ्रू आप जान सको कि वो क्या फील कर रहे हैं, ठीक है, और फिर आपके साथ रिलेशनशिप में आए, या ऐसा कुछ मोमेंट टू मोमेंट वाली प्लानिंग वो करने के बारे में सोच रहे हैं। अगर उनकी लाइफ में कोई थर्ड पार्टी है, क्योंकि तो मे बी वो एज अ बर्डन की तरह है और वो उस थर्ड पार्टी को छोड़ना भी चाहते हैं, वरना अगर उनकी अभी की एनर्जी हम देखें तो वो बर्डन की एनर्जी में है, ठीक है, बहुत भारीपन, जैसे होता है ना दिल हर टाइम भारी रहना, और एक होता है ओवर ओवर थिंकिंग वाली सिचुएशन रहना, तो वो अभी उनकी एनर्जी ना बहुत ज़्यादा बर्डन वाली है, बहुत बर्डन फील कर रहे हैं, एक बोझ फील कर रहे हैं अपने ऊपर कि जैसे उन्होंने आपका दिल दुखाया और वो उस चीज़ को लेकर बहुत गिल्टी, रिग्रेट फील करना, तो वो वाली कहीं ना कहीं उनकी अभी की एनर्जी मुझे दिख रही है इन कार्ड्स के through. And I think this is all for today. And of course अगर आपके साथ रेजोनेट करे, लाइक फॉलो शेयर करो, ठीक है। And do tell me in the comments as well. Bye bye, take care.